हांजी स्टूडेंट्स इस वीडियो दे विच आपां जो शिहीती हफ्ता चाल रहे हैं श्री गुरु गोबिन सिंग जी दे सहब जादें दी शहादत नूं लेके कि में उना दा परिवार जड़े की बिच्छड़या को दो बिच्छड़या ओपा सारी इस वीडियो दे विच में तहानों जड़ी की जानकारी शियर करूंगी तो हटे नौ शिहीती हफ्ता जड़ी की छे पो तो लेके तेरां पो तक ते चौदां पो नूं छोटे सहब जादे ना संसकार किता जानदे सो एक्की दिसंबर तो लेके नतीर संबर तक ता ये समय ते शिरीगुरु गोविन सिंग जी दे जिननों शिरीगुरु गोविन सिंग जी जिननों अपन्ण सर्वांस दानी ठीक है कलंगीत अर्दश मेश पीता चिट्टे वाज्यां वाले इना नाम नालवी अपन जान दें तां श्री गुरु गोबिन सिंग जी दे चार सहब जादे सहब जादा बाबा अजीर सिंग जी जीना दा जनम होया 600 स्तासी स्वीदे विच बड़े सहब जादा बाबा अजीर सिंग जी जनम होया 600 स्तासी स्वीदे विच ते जदो इनाने शहादत प्राप्त कित्तियो समेना दी उमर्सी स्तारां साल लाँदी ते इनादा जनम होया सी पाउंटा सहाइब दे विच जदो गुरु जीने पुगा नीदा जुद्ध जलेकी जित्त्यासी ते सहब जाद बाबा जुजार सिंग जी एनादा जनम होया सी 690 स्वीदे विच अनान्दपूर सहब दे विच ते शहादत दे समेना दी उमर्सी चौदां साल लाँदी ते सहब जादा बाबा जुरावर सिंग जी तीजे जडेकी सहब जादे होयने है एनादा जनम अनादपूर सहब दे विच होया 1690 स्वीदे विच ते शहादत दे समेना दी उमर्सी नौँ साल लाँदी सहवजाद बाबा फते सिंग जी एना दा जनम होया सोणासुनड इनमेस्वी देवीच अनन्दपुर सहदेवीच ते शहादद्दे समे एना दी उमरसी सत सालांदी ते शिरी गुरु गोबिन सिंग जी ने जड़े क्योना दे जीवननू दो पाग गन वीच बंड़े जन दा पूर्व खालसा काल ते उत्र खालसा का पूर्व खालसा काल देवीच 1675 तो लेके 1699 तक क्दा समय ते 1699 देविच गुरु गोबिन सिंग जी ने अनांथपूर सहिब देविच केसगड नामी स्थान ते ठीक है खालसा पांथदी साजना किती सी ते अनांथपूर सहिब नू शीरी गुरु तेक बहादर जी शिरी गुरु गोबिन सिंग्छी दे पिता जी, शिरी गुरु तेक बहादर जी नोमे गुरु सहीवान ने विलास पूर जेड़े की राणी चमपा तो लेके जड़े की अनांतपुर सहीवनू बसाया सी ते उत्थे शिरी गुरु गोबेंस्टिंजी न खालसा पांथी साजना कित्ती ते उत्तर खालसा वला जड़ा समाई वो 1600 नड़ी नमेतो लेके 1788 वी दकदा समाई ते अनांदपुर साहिव देविच डेड़ी की दो लड़ान्य हो जाने पहली लड़ाई 1721 वी देविच ते दूजी होई सी 1734 वी देविच जड़ी 1734 वी लड़ाई होई छी लड़ाई हो जड़ेके मोगल सरकार ने औरंग जेवु समय दखणवली साइट देविच सी मोगल सरकार ते पहाडी राझे पीमचंध एना ने रलिके बजीर खान दी जड़े की सुब्वेदार लहॉर दा तेसरा हां दे फौसदार एना दी मदल लेके अनन्दपर सहीवनू चारे पासे तो केरा पालया तेहे केरा जड़े की अठ्थ महिने तक चलता रहा मईी तो स्टार्ट हो गया जिस दे विच जदो नन्दपर सहीवनू चा हो रग्ये तक रखना मुश्कल हुन्दा जा रहा सी ता इस दे विच जड़े चाली सिख सी गुरु गोबिन सिंग जीनू जीना दा मुख नेता सी आगु सी पाई महा सिंग जी उजड़े की गुरु जीन वे दावा लिखके चले गया बाद दे विच माता गुजर कौर जी ते सिखा दे जड़े की होर जुद करने नाली संभव नहीं हो रहा सी पुखे ते हाई सिख सी ता गुरु जीनू जड़े की अनांधपूर सहब दा किला चड़न देली बेंती किती गी ता गुरु जीने बेंती न परवान करके जड़े की अनांधपूर सहब दा किला आपने तार्मीक ग्रन्ता दियां कि गुरु जी जड़े की चेपो लू जदो किला खाली क्वी ताउ 10धा ज़ू झुकष ने तें पहाड होग तांम गुरुजी ने फोलु पेसे नद्धू 514 जड़ाए अगया। ता मुगल फॉज ने पहाडी राजने गुरू जी दि साना दा पिछा किता। ता गुरू जी ने पाई उदे सिंग ते कोज सिखानू इना जेडे की जालमा दा मुकावला करण दा अधेश दा। ता पाई उदे सिंग जी शाहि टिबी दे स्थान ते जेडे की Qehi disambara, ते कईवा रहे हैं जडिढे की छे पो दे अक़ाईंक कईवा रहे है Iki तो जडिढे की बाइद शंभर जबी 30 संभर भी हो जाना तो 6 पो इकी द संभर 1740 विनू किला छट्या गया ता सत पो बाइद संभर 1740 विनू जडे की सरसण अधी ते आसा दिवार्दा किर्तन किता गया आसा दिवार्दा किर्तन करंतों बाद जड़े की उत्थों अग्ये चाले पोने सी तां पता लग्या की मुगल फौज तेजी देनाल हो रग्ये बदरीये उद्रों जड़े की सर्सान दिदे विच जड़े की पैंदे कार्ण हाड़ा आया होया सी बहुत ठंड दा मौसम सी ता सत पोन गुरू जी दा परिवार है जड़े की तिन हिस्या ने वीछ बंड़े आ गया पाई मनी सिंग जी ते गुरू के महल एक साईड ते दुजे पासे शिरी गुरु गोबिन सिंग जी दशमेश पीता ते बड़े सहव जादे सहव जादा अजीर सिंग जी सहव जादा जुजार सिंग जी एना ने ते कुझ सिंगा ने सर्सन दीनु पार करके चम कोर दी गड़ी दे विच पहुंचे ते तीजे साइड ते छोटे सहब जाते ते मता गुजर कौर जी सर्सा नदीनु पार ना कर सके ते ओ सर्सा नदी ते किनारे ते चल पै ते सर्सन अधिते किनारेते जड़ेकी चल दे ओहो कुम्मा माशकी दीचो अपड़ी दे विचो नने जड़ेकी रात बतीत कित्ती सत पोधी सत पोधी कुम्मा माशकी दीचो अपड़ी दे विच जड़ेकी बतीत कित्ता समा उस्तो बाद अठपोन ते सर्सन नजीदे विच्छ हाडाम करके बहुत ही अनमोल जड़े की साही था ओ सर्सन नजीदे पेट चड़ गया ते उस्तों के अठपोन आठपोन जड़े की तेईद संबर आठपो तेईद संबर स्तारां सु चारी सिन बड़े साहीब जाती ते शीरी गुरु गोबिन सिंग जी ते चारी सिक उनने चमकौर दी साहीब दी गड़ी दे विच्छ सन ता चमकौर साहीब दी गड़ी नुवी मुगल फौजा ने लिड़े की केरा पालिया ता मुगल फौजा ने गिन्ती सी दास लख मुगल फौजा ने गिन्ती सी ते सिक फौजा दी गिन्ती सी चारी सिक सिर्फ चारी सिक ता इना सिखाने, चारी सिखाने, पांच पांच जडेकी पांच जथे बनाई ते मुगल फोजाना जडेकी मकावला किता सवा लाख से एक लड़ाऊं, तवे गोविंद सिंग नाम कहां ते एस लडाई देविच चमकोर सहब दी लडाई देविच बड़े साहिब जादे, साहिब जादे बाबा अजीत सिंग जी, साहिब जादे बाबा जुजार सिंग जी, इनने जड़ी की शहादत प्राप्त किती, ते साहिब जादा बाबा अजीत सिंग जी दी उमर जड़ी की ओ समय सी 17 सालां दी, ते बाबा जुजार सिंग जी दी उमर सी 14 साला दी ते साहब चादा बाबा अजेद सिंग ची 302 में 302 में जड़ी की 13 फट्टोंना दे शरीरते लगे ते मुगल फोजा दा जड़ी की मुकावला कर दे हुए शहादत प्राप्त केती ते पांज प्यारें देविच्चू तिन जड़े की प्यारे ओवी चमकोर साहब लड़ाई देविच्च जड़े की उनने शहादत साप्राप्त केती पाई हिमत सिंग ची पाई मूकम सिंग ची ते पाई साहिब सिंग ची ते ओदर जड़े की माता गुजरकोर जी धुझे पासली ते चोटे साहाब चाते गुंगु ब्राह्मन उन्नानु कुम्मा माश्कीरी चोपडितु जड़ेकी अपने पिंड सहेडी खेडी जड़ेकी उत्थे लायाया आठपोणु आठपोणु जदों बड़े सहेब जादे चमकौर सहेब दी लड़ाई देविच शहात्त प्राप्त करके तो अधर छोटे स हब जाते ते माता गुजरकौर जड़ेकी गंगु ब्राह्मन अपने पिंड सहेडी लायाया ता ओसे रात उसने माता गुजरकौर जी गोल सोने दिया मोरां देखिया ता जिसनु देखके वदा माना जड़ेकी डोल गया ते उसने मोरां जड़ेकी चुरालिया ता दुज् माता गुजर कौर जी ने गंगु नु किया पुत्तर चंगा किता तो तानवाली थैली जड़े की सामके रख ली ताहे सुनके गंगु नु बहुत गुसा आया ता उसने किया कि तुसी मेनु जड़े की चोर समझ रहे हूं क्योंकि माता गुजर कौर जी ने गंगु नू ओ मोरा दी थैली चाकते हुए देख लिया जी ताउ इस चीजनू सहार ना सक्या उसने गंगु ब्राह्मन ने अपने पिंडदे चौधरी ते मुरिंदा दे कोत वली दे वीची जड़े की शकाइत करदती की गुरुची दे छोटे लाल ते माता गुजर कौर जी उस देकार ने ताउ उननु जड़े की उत्थों गिर्फता करवादता गया नो पो नू ठीक है नो पो नू चौविध संबः 25 दीसंबः नो पो माता गुजर कौर जी ते छोटे सहयब जादे आनौ गंगु ब्राह्मन ने पिंड़े की गिर्फता करवादता ता गुरु जी दे जड़े की लाला नू ते मादा गुजर कौर जी नू जड़े की गिर्फतार करके मुरिंदेलयां दागिया 9 पो नू ते अधर गुरु जी दे बड़े साहव जादे ते तिन प्यारे चमकौर साहब दी गड़ी दे वीचे जड़े कि उन्होंने शहादत प्राप्त कर ली सी ते चाली सिखा दे वीचों सिर्फ पांच सिखा जड़े की बचे सी ता उन्हों दे वीचों गुरु जी नू प्राथना किती गी कि अगर अपने मुगल फौस दे नाल जालम फौस दे नाल जड़े की अपनू मकाबला करन दे ली एक्थों जाना जरूरी है ताहीं अपन जड़े की इसनू जालम फौस दा जड़े की मकाबला कर सकते हैं तव गुरु जी ने सिबेंतिन सविकार किता, ते नौ पो नू चमकौर सहब दी गड़ी दे विच, गुरु जी जड़े की ताड़ी मार के ललकार की, की हिंद दा पीर जार है, हिम्मत है ता रोक लगो, चमकौर सहब दी गड़ी नू छट्या, ते गुरु जी दे नाल दो प पच्चीद संबर नू माता गुजरकौर जी ते छोटे सहब जाद्यानू, जड़े की मुरिंडा, स्रहांद दे विच लियांदा गया, ते माता गुजरकौर नू ते छोटे सहब जाद्यानू, स्रहांद दे विच थंडे बुर्ज दे विच रख्या गया, थंडे दे विच ज़वो बहु झादे गर्मी हुँ दीだ विच वी ठंडे वूर्णे वी जडे की कम्बणी चरती सी ता ओस समेटा चक्त धी ठंड मेख दे असरे पहला अंधाज्जावी ने लगा ती कि ठंड हुँ नी ते गुरु जळे अल Corn Nuclear ते दास पोन जोदो मादा गुजर कॉर जी नूटे छोटे सहब जादेनू सहांद दे बिच ठंडे बुर्ज चले आंदा गया सी ता ओधर जडे बढ़े सहब जादे सी सहब जादा बाबा अजी सिंग जी बाबा जुजा आर सिंग जी ओनाना जडे की संसकार बिबी हर शरन क और जीने जडे की किता 10 पोनु ता एदर 11 ते 12 पोनु जडे की सुबे दिक चैरी लाग दिया जिस दे विच गुरु जी दे लालों नु बहुत सारे तसीहे दते जन देने ठिक है ते उना नु तसीहे देन दे नाड़ों नु लाल च भी दतता जन दा पार गुरु जी दे जड़े की लाल ने ओ अपने तरम तो नहीं डोल दे ते उना ते जड़े की लाला ते जुल्म किते जान देने उनानु पिपल दे नाल बालन के उना ते गलेला जड़े की गुलेले मारे जान देने इस तो लावा उनना ते जड़े की साव उननों इसलाम तरम कबूल करन ली कि हाँ जानदा जदो ता जदो सहाब जादे नहीं मानदे ता इक खमची तूत दी पतले छटी हों दिया लेके सहाब जादे आनों जड़े की मार्यावी जान्द है ताँ जो जड़े की हो 60 लगण देना आली सिलाम तरमनों कबोल परलें पर गुरु दे लाल जड़े की ओ उनादा माना जड़े की अपने तरम ते ही द्रेड रहेंद है ते गुरु जी दे सहब जा देया उंगला दे विच पलित्ते रहके वी जड़े की अगल गायी जान्दिया ताँ की उननादी चमड़ी साड सके बहुत सारे उनना नुट सीद्ते जान्देने ते नाल दी नाल एवी दुस्ते आजान दाए कि तहाड़े जड़े की बड़े प्राने ओ चमकौर साहब दी गड़ी दे विच शहादत प्राप्तगार गेने ताहुन जड़े की तुसी आगर बचना चाउने ताई सलाम तर मनू कबूल कर लवो पर गुरू जी दे साहब जड़े की उहो जालम दी जड़े की इन नहीं मान दे क्योंकि उन्हाने जड़े की सिख्या माई ही हासल गित्या होना सी की जुल्म दा जुल्म दे खिलाफ जड़े की लड़न दी सिख्या सी ना की उन्हान दे अगे जड़े की इन मनना दी जदो सुब्बे दी कचैरी दे विच्चोंदेने बाराँ पूर्ण ता जड़े की दरवाज्या वंद करदता जान्दा ते उद्धी छोटे खिड़की खोली जान्दी है ता की जदो गुरुजी दे लाला जड़े की अंदर जानगे ता सिर चुकानगे पर गुरुजी दे लाला जड़ेकी सिर नीचकोंदे बळकी अपनी पैर अगगे करदेने ता ते बहुत उच्ची वाजे विच वहगुरुजी का खालदा है वहगुरुजी की फतेदा जड़े की जगारा लोंदेने ते एस ननू देखके जड़े की सुच्चानाद होंदा सुच्चानाद बजीर खानू होर पड़का हुंदा साहव जाद्यान देवरूध ते ओथे जड़े की मलेर कोटलादा नवाव होंदा शेर मुहमध खान उसनू केहा जान्दा की उसदे जड़े की उस देवीच माराया गया ता उसनों कहा जादा कि तुस्ती जड़े की सहब जादेयां तो छोटे सहब जादेयां तो इस उनना दी प्रादी मौद दा वद्रा लाइसा होती। पर मलेर कोट लेदा नवावा जड़े की शेर महम्मद खांग। हां दा नारा लगांदा है तो उस दी दुश्मनी शिरी गुरु कोबिन सिंग जी नाल है ता उनना तो ही बदला लवगा ठीक है एना छोटियां जिन्दा तो नहीं ता उस चीज दा हां दा नारा लगाव के जड़े की सुबेदी कचारी देविच्चू चला जांदा है पर साहब जा देने के हा कि पिता गुरु गोबिन सिंग जी कोल जावांगी ते सिंग कठे करांगी ते ए सुबा सरहांद दा सिर लवांगी ता सुच्चा नांद ने फिर जड़े की बजीर खानू पड़काया कि एना नू जड़े की नहीं छड़ना चाहीदा ता सुब्वे दी कचैरी दे विच बारांपो नू जड़े की फत्वा जारी किता जानद है की छोटे सहब जा देनू जिन्दा नीहां दे विच जिन्या जावबा काजी रुस्तम दीन ते अलिखां ता इस समेदे दरान ग्यारां ते बारांपो 10-11-12 मोती मेरा माता गुज्रक जिदे चोटे सहब जा देनू जड़े की दुद्ध पिला के अपनी सेवा करता है ते ओहो जड़े की सिपाही सी जो ठंडे बुर्ज दे कोल सी उसनों अपनी करवडी दे गैने दे की जड़े की दुद्ध पिलांदी जड़े की सेवा करता है ता बारांपो नू जड़े की ए फ्रमान जारी करदता जन्दै कि सहब जाद्यान। तेरां पोगणी जड़ी कि जिन्दा नीहांदे विच चिल्णवाया जाओगा ताफ गुरुजी दे लाला जड़ी कि बारां पोगणी बापस माता गुजर कौणी गुजर कौणी ओंदेनी तां 12 पो वळी जड़ी की रात नूँ माता गुजर कौर जी कोल चोटे सहब जा देंदी आखरी रात होंदिया क्योंकि 13 पो वळी जड़ी क्योंनानू जिंदा निहांदे विच चीने आजांदा तेरां पो वळी दीन तेरां पो अठाईद संबर नूँ माता गुजर कौर जी अपने लालानू बाबा जुरवर सिंग जी बाबा फते सिंग जी बाबा जुरवर सिंग जी दियुमर सी 9 सालां दी ते बाबा फते सिंग जी दियुमर सी 7 सालां दी उननों बड़े चामा दे नाड, नीले चोले ते कलकी सजागी जड़े की सुब्बे दी कचैरी दे वाल तोर देने सिपाज्या दे नाड ता एक राइटर है सोहन सिंग सीतल वो लिख दै कि छोटे साहब जादे बाबा फते सिंग जी थोड़ा गे जाकी पिछे माता जी वाल देख देने कि ते कैंदे ने कि दादी जी माता जी दे अकाल चलाने तो बाद तूसी सानु कदे कल्ले नहीं छट्या सी उन वी साड़े प उठाईद संबननु गुरुजी दे लाल सुब्बे दिकचारी दे विच ओंदेने ता सहब जादे ने आनके जड़े कि फते बलाई जगारा बलाया उच्ची वास दे विच उना दे चेरे दा जलाला जड़े कि डुल डुल के पैरहा सी उनानु दिवार दे विच चेनन दे हुकम दा कोई वीरडार पै नहीं सी छोटे सहब जादे ने अपने दादा जी शिरीगुरु तेक बहादर जी अते पड़ दादा शिरीगुरु अर्जन देव जी दे वांग जड़े की और डुल सन तो उनाने उनाने अंदर शहादत दे जड़े की चा साफ जड़े की नज ता नवाव ने फिर तो पुच्छया की जे तुसी इसलाम तरा कबूल कर लोंगे ता तहानू जड़े की छड़ दता जाओगा तेट सा तहानू जड़े की बहुत भमूले जड़े की तोफे दते जाणगे पर दोना सहब जादे ने जड़े की फिर तो सुबेदी इन नाम ते गुरू जी दे लालानू जड़े की जिंदा नीहाँ दे विच चेन शुरू कर दत्ता ज़ेया। जलाद सी शाशल वेग ते बाशल वेग जीना दा केस सु्ब्य दिकक्छारी दे वीच जादा रहा सी ता उन्हानने कहावी जई developed case जड़े की रध कारधत्ता जाऊगा उन्हाच सज़ा माफ कारधती जाऊगी ता उन्हाने उस case दे वाद्र patreon menu is जिबा किती, मतलव कि उनना दी जड़े की स्वास नड़ी सी उननू हौली हौली जड़े की कट्टेया, ता पाप की सा रगानू जड़े की हौली हौली खंजरदे नाल बढ़ेया गया, ता बाबा जोरावर सिंग ची दा स्रीर पहला थोड़ा शांत हो गया ते बाबा फते सिंग ची दा स्रीर अद्धी कड़ी तक बारा मिन्टे तक हिलदा रहा ते फिर लिड़े की उन्हादा श्रीर शांत हो गया तहें समाज जडे की धानू दसेया की पौणे 11 तो लेके साड़े 11 होज तक ते एस समय दे विच्छ जडे की सत नाम जी दा बाहे गुरू दा जाप करना बहुत चारे जरूरी हुँद है ता अपनू सबनू जडे की उन्हादी शहादत नू मुख रख दे हुए जडे की करना चाहीद है उस तो गे 14 पू नू चौदा पू उनत्ती दिसंबर नू दिवान टोडर माल जडे की सोणे दा बपारी सी ओर बजीर खानू जडे की उदे नालो मिलद है ता बजीर खान तो आग्या लंद है की उन्हान ने जडे की गुरू जी दे लालां दा ते मादा ग खडियां मूरा रख की मूरा जडे की सोने दियां खडियां रख की जडे की जमीन लेंदे लिए केंदा भी फिर मिलूगी ता दिवान टोडर माल जडे की जीमीदार चौदरी अत्तेरी जमीन सी जडे की उदे नाल लग दी सी सुबे दी कचारी दे नाल ओ जमीन खरीदी च स्कियर ठिक 78,000 सुने दिया मोरा सी हो जिड़ी की कीमत बांदिया सब तो मैंगी जमीन खरीदी दो अरब पंजाक रोड़ दी दिवान टोडर मलने गुरु जी दे लाला दे ते माता गुजर कोर जी दा संसकार की ता गुर्दवारा जो तीस रूप साहिव जड़ी की सुषोपी ता फतेगर साहिदेज तानवाद वहे गुर्जी का खाल्सा वहे गुर्जी की पतेगर